तरीके से आपके साथ डिस्कस करूँगा। लास्ट सेशन में हमने ब्रांचिंग के लिए कवर किया था, जिसमें था if if else else if ladder और स्विच केस ये हमने कवर कर लिया। अब लूप जो है, लूप या जिसे इटरेशन कहा जाता है, ये हम लोग कवर करने वाले हैं। और लूप या इटरेशन का मतलब है, यहाँ तक आपने ब्रांचिंग में, अगर ब्रांचिंग में कैसे है कि अगर कंडीशन मैच हुआ तो बस उतना ही स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, अगर मैच नहीं हुआ तो वो स्टेटमेंट जो है एग्जीक्यूट नहीं होगा, दो ही चीजें थी। लेकिन लूप का मतलब है कि जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक एक ही टास्क को रिपीट किया जाएगा। जब तक कंडीशन ट्रू है तब तक एक ही टास्क को रिपीट करते जाएगा वो। फॉर एग्जाम्पल प्रिंटर है आपके सामने, जब आप प्रिंट को पाँच पेज की प्रिंट करने के लिए बोलते हैं तो वो कितना प्रिंट करेगा?
फाइव।
फाइव। और जैसे ही सिक्स्थ हो जाएगा वैसे वो स्टॉप हो जाएगा। मतलब टास्क कौन सा है प्रिंट करने का, एक ही टास्क है जो रिपीट कर रहा है बार बार उसे, और इसी को हम लोग लूप कहते हैं या रिपीटेशन कहते हैं। क्या आपको इसका इस्तेमाल समझ में आया कि लूप हम लोग किस लिए यूज करेंगे? It is use to repeat a task. For example printer और जेरोक्स मशीन, व्हाटएवर, प्रिंटर। अभी जैसे मुझे हेलो जो है मुझे पाँच बार प्रिंट करना है, तो नॉर्मली, नॉर्मली आप हेलो के लिए, हेलो के लिए हेलो अगर पाँच बार प्रिंट करना है तो आप क्या लिखोगे? ऐसे कितने बार लिखोगे?
पाँच।
पाँच बार लिखोगे। या इसे मान लो थोड़ा आसान करने के लिए कॉपी पेस्ट भी कर लेंगे, लेकिन नंबर ऑफ लाइन जितनी कोड की बढ़ेगी उतना आपका प्रोग्राम हेवी होगा। अभी अगर आपको बोला गया कि ये जो लाइंस है ये फिफ्टी करनी है, तो आपको इसको कितने बार कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा? ये सारा पचास बार आप कॉपी पेस्ट करोगे तभी वो डिस्प्ले होगा। तो ये जो टास्क है और सिंपल करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं लूप। और ये जो लूप है, पहला जो लूप है वो है फॉर लूप, दूसरा जो है वो वाइल लूप है, और तीसरा जो है वो है do while loop. कितने लूप है इसमें अभी बेसिक में?
तीन
फॉर वाइल तीनों का भी काम एक ही है, जब तक कंडीशन फॉल्स ना हो, या आप ऐसे कह सकते हैं कि जब तक इसकी कंडीशन ट्रू है तब तक वो चलते ही जाएगा, जिस उसके अंदर जो टास्क लिखा है उसे वो प्रिंट करते जाएगा, उसे वो एग्जीक्यूट करते जाएगा। अभी फॉर को लिखने का तरीका इस तरीके से है। फॉर यहाँ पे हम लोग लिखते हैं इनिशियलाइजर, यानी कि इसे हम शुरुआत कहते हैं, स्टार्टिंग, इसे हम क्या कहते हैं, स्टार्टिंग कहते हैं, सेमीकॉलन। इसे स्टॉप या कंडीशन कहेंगे हम लोग, सेमीकॉलन। और उसके बाद जो होगा वो इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट होगा। तो लूप के अंदर हमें तीन चीजें देनी होगी। लूप के अंदर ऐसे सिंटैक्स लिखते हैं, लूप के अंदर हमें तीन चीजें देनी होगी। एक मिनट देना है मुझे। लूप के अंदर आपको क्या क्या देना होगा, तीन चीजें देनी होगी कोई भी लूप के अंदर। पहला क्या देना है आपको, शुरुआत कहाँ से करनी है, इसे हम लोग इनिशियलाइज कहते हैं। दूसरा क्या देना है आपको, स्टॉप करना, यानी कि कंडीशन देना है आपको यहाँ पे। तीसरा इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट, इसे हम लोग काउंटर कहते हैं। कोई भी लूप के अंदर आपको ये तीन चीजें पास करनी होती है। स्टार्ट में मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि आई की वैल्यू जो है वो वन है, मतलब आई की वैल्यू क्या रखी है मैंने यहाँ पे,
वन रखिए।
ये जो लूप है शुरुआत कहाँ से करेगा, ये वन से शुरुआत करेगा। हम कहते हैं कि ये कब रुकना चाहिए, जब आई की वैल्यू पांच हो जाए, आई की वैल्यू पांच हो जाए ये, और हर बार इंक्रीमेंट करेगा वन से, बराबर। देखिए हो गया मेरा, तीनों भी लिखा मैंने, स्टार्ट, स्टॉप और इंक्रीमेंट आई प्लस प्लस, जो आप लोगों ने सीखा है, हुआ है। और इसमें मैं प्रिंट करता हूँ कंसोल, ये जो बॉडी है इसकी कंसोल डॉट लॉग कहता हूँ और लिखता हूँ इसमें हेलो। तो ये लूप कितना बार चलेगा बताइए। शुरुआत वन से किया और रुकेगा पांच पे, रोका है आपने पांच पे, तो काउंट कीजिए कितने बार चलेगा ये,
पांच बार।
ये जो लूप है ये तब तक चलेगा जब तक ये कंडीशन ट्रू होती रहेगी। अब आप बताइए आई की वैल्यू टेन है, ठीक है, आई की वैल्यू टेन है, टेन जो है छोटे है पंद्रह से, ये ट्रू है।
Yes sir.
और उसके बाद ये आएगा इसके अंदर ट्रू है तो ये हेलो को प्रिंट करेगा। और ये आई प्लस प्लस का मतलब क्या होता है?
एक से इंक्रीमेंट।
Plus one.
एक से इंक्रीमेंट होगा। अभी इसकी वैल्यू टेन है तो इसमें इलेवन हो जाएगा। तो आप बताइए कि इलेवन जो है वो छोटे है क्या पंद्रह से?
Yes.
जी सर।
ट्रू, वो प्रिंट करेगा। Then eleven में वन ऐड कर दिया हमने तो कितना हुआ?
Twelve.
Twelve.
Twelve. तो ट्वेल्व ये ये कंडीशन क्या होगी फिर वापस से?
True.
True आएगा, प्रिंट करेगा।
Two.
ट्वेल्व के बाद वन ऐड कर दिया, कितना हुआ?
Thirteen.
Thirteen.
तो ये कंडीशन क्या हो रही है?
True.
True.
क्योंकि थर्टीन तो बराबर है। फिर यहाँ पे आएँगे, प्रिंट करेंगे। थर्टीन के बाद एक ऐड कर दिया, कितना हुआ?
Fourteen.
तो ये Condition true हो रही है यहाँ पे।
Fourteen.
Yes sir.
Fourteen के बाद और प्रिंट करेगा, इसके बाद और एक ऐड करेगा फोर्टीन में, तो कितना हुआ?
Fifteen.
Fifteen हुआ। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि फिफ्टीन लेस देन है या इक्वल टू है।
Equal to.
Equal to है, ये कंडीशन ट्रू हो गई, प्रिंट कर दिया। फिर फिफ्टीन में वन ऐड कर दिया तो कितना हुआ?
Sixteen.
Sixteen.
तो यहाँ पे ये कंडीशन ट्रू है या फॉल्स होगी?
False.
False.
और फॉल्स पे मैंने कहा कि अगर उसकी कंडीशन फॉल्स होगी तो वो बंद हो जाएगा, रिपीटेशन नहीं करेगा। That's it for the loop. तो आप यहाँ पे ये जो हेलो है ये भी प्रिंट कर सकते हो, या कॉमा देके जो आई की वैल्यू है वो भी डिस्प्ले कर सकते हो। तो देखिए ये जो लूप है आपने ये सीखा है फॉर लूप। और सेम एज it is बाकी के भी जो लूप है इसी तरह से काम करते हैं। थोड़ा सा जो फर्क होगा वो मैं आगे आपको बताते जाऊँगा। तो शुरुआत में हमने स्टार्टिंग किया, स्टॉप यानी एंडिंग, और हमने इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट, हमने यहाँ पे इंक्रीमेंट का इस्तेमाल किया है। That's it. ये कौन सा लूप था?
For loop.
for Loop.
For loop.
जी हाँ, मैं इसे आपको मेरे वीएस कोड के अंदर चला के दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पे कर लेते हैं loop dot J S, save कर लेते हैं यहाँ पे, और इसे हम लोग करते हैं नोड, और जो लूप वाला पार्ट है लूप डॉट जे एस उसे रन करते हैं। क्या बराबर से आउटपुट दे रहा है ये?
Yes sir.
देखिए अभी मैं कोई भी लूप इस्तेमाल करूँगा सेम ही उसका काम होगा, रिपीटेशन ऑफ टास्क। कौन सा टास्क रिपीट करेगा? ये जो बॉडी के अंदर होगा, इसका ओपन एंड क्लोज का, वो उसके अंदर कुछ भी डालो वो इतने टाइम तक उसे रिपीट करते जाने वाला है। यहाँ से शुरू और यहाँ पे खत्म, जब तक यहाँ पे ट्रू है। अगर मैंने यहाँ पे ट्रू दिया ऐसे कांस्टेंट, तो वो हमेशा के लिए चलते ही रहेगा, ये ये ट्रू पे ऊपर वो चलेगा, that's it. अभी आप अगर दूसरा लूप भी करने की कोशिश करते हैं तो थोड़ा सा सिंटैक्स अलग हो जाता है। जैसे कि मैं वाइल लूप की इस्तेमाल करना चाहता हूं तो वाइल लूप में आपको यहाँ पे लिखना होता है वाइल, इसकी बॉडी कंडीशन यहाँ पे देनी होती है आपको। तो ये जो कंडीशन है, जो आई की कंडीशन थी, ये आई की कंडीशन मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। दूसरा जो इनिशियलाइजेशन होता था, ये इनिशियलाइजेशन जो है ये मैं वाइल के पहले कर देता हूँ। यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे इनिशियलाइजेशन किया, यहाँ पे कंडीशन ली और बॉडी के अंदर ये जो इंक्रीमेंट है ये बॉडी के अंदर डाल देता हूँ। काम सेम रहेगा बट थोड़ी सी जगह जो है, प्लेस जो है वो चेंज हो गई। ये है आपका वाइल लूप, आपको इस तरीके से लिखना है, बाकी एवरीथिंग सिमिलर होगा। जैसे कि console dot log, console dot log और मैं लिखता हूँ हेलो और आई को प्रिंट कर, एज इट इज आउटपुट आएगा। मैं इसे कमेंटेड आउट कर देता हूँ, ये जो फॉर वाला है, क्योंकि हमें उसका आउटपुट नहीं चाहिए। आप अगर देखोगे तो एज इट इज वो आउटपुट आपको मिल गया। क्या किया है यहाँ पे, फॉर लूप में सारी चीजें एक ही पैरेंथेसिस में ली, यहाँ पे मैंने सिर्फ कंडीशन दिया है, ऊपर मैंने वो इनिशियलाइजेशन यानी शुरुआत की है और बॉडी के अंदर जो लूप की बॉडी है उसके अंदर हमने इंक्रीमेंट किया है। ये था आपका वाइल लूप। और इसके बाद तीसरा वाला लूप कौन सा होता है आपका?
Do while.
Do while loop. चलिए मैं इसे, ये तो और भी आसान है वाइल लूप करने के बाद। जैसे कि हमने यहाँ पे वाइल लूप में क्या क्या देखा है, यहाँ पे i equal to let's see जो भी वैल्यू देनी है शुरुआत की वो, फिर हम यहाँ पे लिखते हैं वाइल और स्टॉप की कंडीशन जो भी हमें देनी हो वो देते हैं ऐसे। और इसकी जो बॉडी है इसके बॉडी में हम लोग लिख देते हैं जो भी हमें आउटपुट करना है, जैसे कि हमने हेलो लिख दिया और यहाँ पे आई की वैल्यू प्रिंट कर देते हैं और ये जो इंक्रीमेंट है बस इस स्टेटमेंट के नीचे कर देते हैं आई प्लस प्लस ऐसे। तो ये वाइल लूप बन गया। अब इसको do while करना है, तो do while करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही चेंज है इसके अंदर, ये जो वाइल है ये नीचे डालना है बॉडी के एंड के बाद यहाँ पे, और लगाना है सेमी कॉलन और स्टार्टिंग में इस्तेमाल करना है डू.
ऐसे। तो ये बन गया do while loop. Output में कोई भी चेंज नहीं होगा। ओह my bad, यहाँ पे हमारा पंद्रह था तो मैं पंद्रह ले नहीं वो पंद्रह ले लेता हूँ।
सर नहीं लाइन नंबर इलेवन।
ठीक है, तो आ गया है, that's it. तो तीनों भी लूप एक ही काम करेंगे, लेकिन हाँ इसमें थोड़ा थोड़ा सिंटैक्स का चेंज है और आगे भी इसका कैटेगरी चेंज हो जाता है। बाय डिफॉल्ट बाय नेचर इसका एक ही काम है रिपीटेशन का। अगर आप एक बार इसे प्रैक्टिस करोगे बेसिक सिंटैक्स, तो मैं आगे आपको इसका हर जगह पे कहाँ पे इस्तेमाल कौन सा करना है इसके बारे में मैं बता सकूँगा। लेकिन पहले आपको ये गो थ्रू करना होगा, इसे प्रैक्टिस करना।